हेलो वेलकम साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत सरकार के महत्वपूर्ण सरकारी योजना प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत तीन बड़ी जो अपडेट है वो निकल कर आई है, जिसमें साथियों लाभार्थियों का जो नई सूची है दोस्तों वो कब पब्लिश किया जाएगा उससे संबंधित अपडेट आया है। नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा उसको लेकर भी अपडेट आए हैं, और जिन लाभार्थियों का हाउस सेंसन हो चुका है उन्हें जो पैसे हैं उनके खाते में कब तक रिसीव होगी इससे संबंधित भी आज के डेट में अपडेट निकल कर आ चुकी है। इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि भारत सरकार द्वारा ministry of rural development department के आदेश के अनुसार सभी राज्यों में PM आवास योजना ग्रामीण के जो काम है दोस्तों उसे जो है शुरू कर दिया गया है, और जिसके तहत दोस्तों 2023-24 के नए लाभार्थियों का पंजीकरण भी स्टार्ट हो चुका है। नए लाभार्थियों का आवेदन करने के बाद उनका नाम जो है लिस्ट में आएगा और फिर लाभार्थियों को इस योजना के तहत लाभ मिलेगा। तो दोस्तों अभी जो हम लोग बात करेंगे वो पहले अपडेट के बारे में, जिसमें बताया गया है कि नए लाभार्थियों का पंजीकरण कब से होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर जो नए लाभार्थियों की पंजीकरण करने की जो पेज है दोस्तों वहाँ पर हम लोग आ चुके हैं, और यहाँ पर जो डेटा हमें शो किया जा रहा है इसके आधार पर जो अपडेट आए हैं MORD के तरफ से, उसमें यह बताया गया है कि दोस्तों अगले सप्ताह तक लाभार्थियों का जो पंजीकरण है वो पुनः स्टार्ट होगा। नए लाभार्थियों का, जिन लाभार्थी का नाम ACCC की जो लिस्ट है दोस्तों उसमें नहीं था, आवास प्लस के तहत लाभार्थी अपना इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो उनका नाम दोस्तों ऐड किया जाएगा प्रोफाइल में। सबसे पहले तो उनका जो है रजिस्ट्रेशन की जाएगी। रजिस्ट्रेशन सात दिनों के अंदर स्टार्ट होगी। जो अपडेट्स आए हैं उसमें यह क्लियर कर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आप भी इस योजना के तहत आवेदन करना चाहते हैं, नए आवेदन करना चाहते हैं, तो दोस्तों अपने जो डॉक्यूमेंट्स है उसको लेकर तैयार रखें, क्योंकि कभी भी इससे संबंधित घोषणा की जाएगी और उसके बाद जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है दोस्तों उसे शुरू कर दी जाएगी। तो साथियों अब बात कर लेते हैं हमारे वीडियो के दूसरे मेन टॉपिक के विषय में, जिसमें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जिन नए लाभार्थियों की सूची है, जिन लाभार्थियों ने पंजीकरण करा लिया था लेकिन उनका नाम pmayg के पोर्टल पर नहीं शो हो रहा है, तो ऐसे सभी लाभार्थियों का जो लिस्ट है वो कब तक जो है निकल कर आ जाएगा। तो दोस्तों जो नए लाभार्थियों की सूची दोस्तों उसे दो से तीन दिन के अंदर पोर्टल में अपडेट करने की बात कही गई है MORD के तरफ से। सभी राज्य सरकार को इससे संबंधित जो जानकारी है वो प्रोवाइड कर दिया गया है और ब्लॉक स्तर पर इससे संबंधित जो काम है दोस्तों उसे भी शुरू कर दिया गया है। दोस्तों अगर आपने पंजीकरण किया था, आपका नाम पोर्टल पर शो नहीं कर रहा था, तो दोस्तों आपका भी नाम कुछ ही दिनों के अंदर जो pmayg ग्रामीण की पोर्टल है उस पर 2023-24 के तहत शो कर दिया जाएगा। तो साथियों कुछ ही समय आप सभी को और इंतजार करना है, उसके बाद आपका नाम पोर्टल पर ऐड होगा। तो साथियों अब हम लोग बात करेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट, यानी कि लाभार्थियों को कब तक जो पैसे हैं वो रिसीव होंगे। नए लाभार्थी जिनका हाउस सेंशन हो चुका है या फिर उन्होंने अपना पंजीकरण कराया था, उनका नाम लिस्ट में आ चुका है, तो ऐसे सभी लाभार्थियों को कब तक जो है पैसे उनके खाते में रिसीव होंगी, इसको लेकर भी आज के डेट में अपडेट आए हैं। यहाँ पर जो डेटा है मैं दोस्तों आप लोगों को शो करना चाहूँगा दो हज़ार तेईस चौबीस का। और जैसे हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा कि स्टेट और सेंट्रल दोनों की तरफ से जो फंड है वो सभी स्टेट्स में लगभग लगभग रिलीज हो चुके हैं और पैसे जब रिलीज हो चुके हैं तो अब लाभार्थियों को पैसा भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि सभी स्टेट्स की डेटा अब पोर्टल पर अपडेट हो चुकी है और इसी के तहत सभी राज्यों को जो फंड है वो भी अलॉट कर दिए। राज्य स्तर पर ब्लॉक लेवल में जैसे राज्य स्तर पर ब्लॉक लेवल से जैसे ही लाभार्थी का एफटीओ बनाया जाता है उसके दो से तीन दिन के बाद लाभार्थी के खाते में पैसे रिसीव हो जाएंगे। एफटीओ बनाने का काम अभी से दोस्तों स्टार्ट कर दिया गया है और जैसे ही आपका हाउस सेंशन होता है या फिर जो भी लेवल में आपका हाउस है उसके बाद जैसे ही एफटीओ बनेगा तीन से चार दिन के अंदर आपके खाते में पैसे क्रेडिट हो जाएंगे। एक से दो दिन के अंदर बड़े मात्रा में लाभार्थियों के प्रोफाइल के अंदर जो है एफटीओ बनाने की बात कही गई है। तो दोस्तों एक से दो दिन तक वेट कीजिए। अगर आपके भी प्रोफाइल के अंतर्गत आपका जो हाउस है वो सेंसन स्टेटस में है या फिर प्रपोज साइट में है तो दोस्तों आपको सेंसन के लिए वेट करना है। अगर सेंसन है तो दोस्तों आपको एक से दो दिन के अंदर जो पैसे हैं वो आपके खाते में रिसीव हो जाएंगे। तो साथियों ये कुछ अपडेट आज के डेट में PM आवास योजना ग्रामीण के दो हज़ार तेईस चौबीस के तहत निकल कर आए, जिसमें साथियों मैंने आप सभी को जो है स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने का प्रयास किया। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस प्रकार की सरकारी योजना से संबंधित जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।